हेलो गाईज, वेलकम टू माई चैनल तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बाताने वाली हूँ कुछ ऐसी एक्टर्स के बाड़े में जिन्होंने आपने फिल्मों के लिए आपने लुक को पूरी तरीके से बदल दिया था पहले इस प्रिक्चार को देखी और बता ये कौन सी एक्टर है जिन्होंने फिल्मों के लिए अपने लुक को पूरी तरीके से बदल दिया था बता ये कौन सी एक्टर है चलिए आप लोगों की सुवीदा के लिए मैं आप लोगों को दो आप्ण देती हूँ एक नासिरुत दिन और दूसरी है अमिताब बच्चन तो बताए कौन सी अक्टर की ट्रांसफोर्मेशन लूक है जल्दी बताए आप लोगों के पास सिर्फ 5 सेकेंड है दोस्तों यह वल्यूड की लेजेंडरी एक्टर अमिताब बच्चन जी इन्होंने अपनी मुवी पाके लिए अपनी लुक्स की ट्रांसफोर्मेशन किया था यह मुवी 2009 में रिलीज हुआ था और इस मुवी में अमिताब बच्चन जी के साथ उनके बेटे अभिसक बच्चन और बिद्दाबलन भी थे तो इस मुवी में अमिताब बच्चन जी एक 13 सल का बच्चे की रोल प्ले किया था जिसको एक वायानक बीमारी था तो अमिताब बच्चन जी की इस लुक्स को देखके लोगों ने इसके काफी तरिफ किया था क्यूंकि यह लुक्स बहुत पर 5 सेकेंड है तो दोस्तों यह राजकुमार राओ जिन्हों ने अपनी फिल्म राप्ता के लिए अपनी लुक्स की ऐसे ट्रांसफर्मेशन किया था तो इस फिल्म 2017 में रिलीज हुआ था और इस फिल्म की लीड कैरेक्टर में थे सुसन सिंग राजपूत और प्रीती सैन तो राजकुमार राओ की इस लूप को देखके काफी लोग काफी ज़्यादा सौक्ट हो गये थे इस मूवी में राजकुमार राओ ने तीन सो चब्विस साल की एक ओल्ड मैन की कैरेक्टर प्ले किया था आप आगली फोटोस देखिए और बाता यह कौन से एक्टर है तो आप लोगों को मैं दो अप्शन देती हूँ तो पहला है रित्ति ग्रोशन और दूसरा है सानी दियल तो आप लोगों के पास फाइब सेकेंडे बाता यह कौन से एक्टर है दोस्तो यह है रित्ति ग्रोशन जीनों ने अपने फिल्म ढूम के लिए अपने लुक्स की ऐसे ट्रंसफर्मेशन किया था तो यह मूवी 2006 में रिलिस हुआ था तो इस मूवी पे हमें रित्ति ग्रोशन के साथ अभिसेक बच्चन और एसवरिया राई बच्चन वीपासा वासू उदाई चबड़ा और भी बहुत सारे अक्टर को देखने को मिले थे और इस फिल्म में सिर्फ एही एक लुक नहीं बलकि इस फिल्म में रित्ति ग्रोशन के बहुत सारे लुक्स को हमें दिखाया गया था जिन मेंसे ये एक था और जित्ती ग्रशन के जितने सारी लूक से वो भी काफी आच्छे लग रही थे और ये मुवी बहुत ज़्यादा सुफारीड हुआ था अब आगली पिक्चर को देखिए और बाते ये कौन सी अक्टर है तो आप लोगों को दो आप्सन देती हुँ एक संजाईदा दूसरी है रनबिर कापूर तो बाते ये कौन सी अक्टर है दोस्तो ये है रनबिर कापूर जिनोंने अपनी फिल्म संजु के लिए ऐसी लूक ट्रांसफर्मेशन किया था तो संजीव मोवी 2018 में रिलीज हुआ था और एक्ट्यूली में बॉलिवूड की एक्टर संजाईदात की बायोपिक था रनबिर कापूर इस मोवी में संजाईदात की बायोपिक प्ले किया था तो इस मूवी इस में रनबीर कापुर की बहुत सरे looks को दिखाया गया है और साड़े के साड़े सनज़ाईदत के गेट अप में तो इस मूवी इस में रनबीर कापुर की acting और उनकी looks की लोग काफे जाए तारीफ किया था अब दोस्तो इस पिक्चर्स को देखिए और बताई ये कौन सेक्टर है ये साउथ इंडरस्ट्री की बहुत बड़ी सुपास्टर है बताई ये कौन सेक्टर है तो आप लोगों को दो अपसान देती हूँ एक है सुरिया और दूसरी है बिक्रम तो बताई ये कौन सेक्टर है दोस्तों यह साउथ की सुपरस्टर चियान बिक्रम जिन्हों ने अपनी मूवी आई के लिए अपनी लुक्स की ऐसे ट्रांसफर्मेशन किया था यह मूवी 2015 में रिलीज हुआ था जहां पे सुपरस्टर चियान बिक्रम को पेसेंट की तरह दिखाया गया है जो इन्फ्लेंजा फाइरास से एफेक्टेट है तो इस मूवी इस में बिक्रम के साथ एमिज अक्षन को भी देगने को मिले थे और यह मूवी साउथ के साथ साथ नौर्थ में भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था अब आगली पिक्चर को देखिए और बते ही यह कौन सी एक्टर है तो आप लोगों को दो अप्सान देती हूँ पहला है लड़ा दत्ता और दूसरी है कंगना रानोत बताए कौन सी एक्टर है दोस्तों यह है के लिए अपने लुक्स की ऐसे ट्रंस्फोर्मेशन किया था तो यह फिल्म 2023 की नॉवेंबर में रिलीज होने वाली है और इस मुविस में कंगना रानोत ने इंडिया की प्राइम मेनिस्टर इंधिरा गांधी की क्यारेक्टर प्ले करने वाली है तो कंगना रानोत की इस ल